नवस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है सिक्षा अकैडमिंग के इस नए वीडियो में दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मद्द प्रदेश पुलिस 2019 के बारे में दोस्तो जैसे कि आपको पता होगा कि जब कांग्रेस सरकार बननी नहीं थी उससे पहले उनके गोशना पत्र में हजार किया गया था कि पच्चास हजार बैकिंग से यहाँ पर निकाली जाएंगी यहाँ पिच्चास हजार प्लिस कर्मियों की भरती की जाएगी तो दोस्तो सरकार बनने के बाद अभी तक कुछ भी यहां से अपडेट सामने नहीं आया है जिसमें यहां फिर जो न्यूज वारल होती हैं दोस्तों वह सब फर्जी बना के लोग वारल करते हैं यहां पर बिल्कुल भी एक्चुल नहीं है क्योंकि दोस्तों अभी गवर्मेंट की तरफ से ऑफिस्यल नोटे से नहीं आया है कि जो मद्य प्रदेश की पुलिस कॉंस्टेवल कब आएगी और आएगी तो आएगी या नहीं आएगी लेकर दोस्तों सब इस्पेक्टर की कनफर्म हो चुकी है कि वह 15 जनवरी के पहले तक यहां पर नोटिपिकेस अब बिट कर दिया जाएगा लेकिन कॉंस्टेवल का भी कुछ भी अता पता नहीं है कि आखिर आएगी तो कब आएगी और आएगी या भी नहीं दोस्तों यह सरकार ने भी इसके वारे में अभी कुछ भी नहीं बोला है जो कि अभी जब बोलेंगे तो दोस्तों उसकी ओपिसियल नोटिस भी आ जाएगा उसके बाद दूस्तों यहां पर कनफर्मिशन से आप कह सकते हैं कि यू क्लोटिप्रिकिसन आ सकता है ठीक है अदो फर्मारी में नहीं आया है तो फिर नहीं आएगा क्योंकि तीन महें बाद यहां पर लोक शुभा की चुनाव आने वाल है जो भी आप प्रवर्य माह में ही निकलेंगी उसके बाद यहां नकलना एंकॉसिवल साल लगता है इसलिक जो भी मद्द पिर्दिश कॉंपुल कॉंश्टेवल ऐसा है की भरतिय भाइच जनवरी और फरवरी के माह में भी यहाँ पर निकाले जाएंगी उसके बाद कोई भी बैकिंग सी नहीं निकलेंगी क्योंकि वहाँ पर लोक्षभागा चुनाव होने बाला है तो दोस्तों आप को निशंत रही है जैसे यह मद्द प्रदिश कॉंश्टेवल का नॉटिफिक्शन आता है तो तुरंत उसकी इंफॉर्मेशन आपको सिक्चा अकैडमी के माध्यम से प्राप्त हो जाएगी दोस्तों यदि आप चैनल को सश्काइब नहीं किया है तो सिक्चा अकैडमी चैन वीडियो को लाइक करें शेर करें और होशा कि आप अपने चैनल सिक्चा अकैडमी को सब्सक्राइब ना भूलें तो चले दोस्तों मिलते हैं अंगले नेस्ट वीडियो में तब तक लिए दोस्तों बाए